Dear students, welcome to Great Smasher's इस वीडियो में explain करने जा रहा हूँ how to deal with collision in hashing या फिर आप इसको ये भी बोल सकते हो collision resolution technique तो college, university exam की बात करें या फिर आपके competitive exams की बात करें ये topic काफी important है तो guys, फटवर्ट से वीडियो को like कर दें चैनल को subscribe करें अगर अभी तक आपने नहीं किया और अगर कर भी दे तो और devices से subscribe करवा सकते हो ये आपके लिए एक task की है तो जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हो तो कम से कम आपको एक subscriber जो है वो लेके आना है आज ही की date में तो फटवर्ट से इसको start करते है collision resolution technique की अगर हम बात करें मैंने आपको hashing के बारे में already last video में बताया कि what is hashing hashing कैसे काम करती है होता क्या है time complexity सारा लेकिन अब इसमें बड़ा important topic है collision से related कि यह जब भी collision अकर होगी तो उस case में फिर हम क्या करेंगे तो पहले हम देख लेते collision होती क्या है जैसे मैंने यहाँ पे k mod 6 hash function use किया 0 से लेके 5 तक मैंने hash table बना लिया क्योंकि जो मेरे को mode की value दिये होगी यहाँ पे 0 से लेके उस value से एक कम तक मतलब let's see अगर मेरे को k mod n दिया हुआ है तो मैं 0 से लेके n-1 का hash table बना लूँगा तो वो मैंने बना लिया अब देखो let's see key आई मेरी 24 तो 24 mode 6 24 mode 6 remainder क्या आएगा 0 4 पे गया और remainder क्या आए 0 तो 24 मेरा यहाँ गया then 19 18 पे जाएगा और पीछे remainder के बचेगा 1 तो low जी next 32 30 पे full जाएगा और remainder कितना बचेगा 2 तो यानि 32 यहाँ पे then देखो 44 44 7 into 6 42 और पीछे remainder कितना मचा 2 तो यह भी मेरा कहा पे आएगा इस point पे मतलब जैसे 44 आया वो भी इस point पे आना चाहिए था लेकिन यह तो already filled है तो इस case को हम क्या बोलते है collision अब collision को हटाने के लिए collision को resolve करने के लिए what we do तो यह जो है वो table आप याद रखना एक है concept chaining जिसमें हम बोलते है open hashing भी इसको बोलते है यह point note कर लेना competitive exam में मेरे को 2-3 बार इसके उपर question दिख चुक है theory में कि यह chaining क्या होता है open hashing क्या होता है closed hashing क्या होता है है बिल्कुल simple chaining जिसको हम open hashing भी बोलते है open addressing अलग होता है और उसको हम closed chaining बोलते है जिसके अंदर तीन टेकनिक आती है linear probing, quadratic and double तो सबसे पहले अगर हम chaining की बात करें तो chaining में करना क्या है आपको chain बनानी है external chain बनानी है 44 कहां पर आएगा आना तो यहां पर चाहिए था लेकिन यहां तो आ नहीं सकता तो फिर क्या करेंगे हम एक link list बनाके हम 44 यहां पर chain की तरह add करते रहेंगे ऐसी let's see इसके बाद मेरे पास आया 58 आया 58 आया तो उस case में होगा क्या 58 आयेगा तो again मेरे पास क्या करोगे आप यहां पर ही आपको लगान अपड़ेगा तो इस तरीके से chain जो है वो आपकी बनती जाएगी तो यह इसलिए इसका नाम open hashing है क्योंकि हमने जो मेरे को available space था उसको utilize तो मैं करी रहा हूँ साथ ही साथ मैं extra space भी use कर रहा हूँ that's why it is open hashing इस तरीके से आप याद रख सकते हो then अगर हम बात करें closed hashing closed hashing का मतलब क्या होता है closed hashing का मतलब है कि जो space आपको दी है सबसे पहले आप उसको proper way से utilize करोगे आप देखो यहाँ पे मेरे पास यह space तो खाली है लेकिन मैं extra space भरता जा रहा हूँ chaining के case में वैसे तो मैं detail में आपको एक एक करके बताऊंगा तो इतना कोई भी आपको problem नहीं होगी each and every point advantage, disadvantage यह सारे के सारे आपको एक करके explain करूँगा तो यहाँ पे अगर हम linear probing की बात करें तो linear probing के case में हम करते क्या है next available space में डाल देंगे next available space में मतलब कि 44 यहाँ आना चाहिए था नहीं आएगा तो next available देखेंगे अगर वो खाली है तो उसमें अगर वो भी भारा हुए तो उससे next मतलब एक करके sequentially next location देखते जाएंगे quadratic के case में हम क्या करेंगे quadratic के case में हम h plus i square mod n formula जो है वो यूज करते हैं जैसे अगर let's say मैं simple example से बताऊ next value आई 30 अब 30 देखो कहाँ पे जानी चाहिए थी 30 यहाँ पे आनी चाहिए थी बट यहाँ पे तो already मेरे पास जगा भरी हुई है तो फिर उस case में क्या करेंगे 30 जैसे आया वो already failed है मतलब इसकी hash value कितनी आई hash value कितनी आई यहाँ पे hash value मेरे पास आई 0 कैसे 30 mode 6 करोगे तो answer क्या बनेगा 0 तो hash value कितनी आई 0 तो अब हम क्या करेंगे 0 plus i square i क्या है यहाँ पे i होता प्रॉब नंबर मतलब आपने कितनी जगा पे चальную कितनी बाह चेक किया तो अब छेक किया आपने सिर्फ यहाँ पे चैब किया तो याणि value क्या बनगी तो 0 प्रॉब प्लस 1 sqrt mode 6 तो इस case में answer क्या बनेगा 1 mod 6 यानी 1 देखो 1 तो अलड़ी मेरे बास बरा हुए तो उस case में क्या करेंगे फिर मेरे prob की value 1 से क्या हो गई 2 क्योंकि मैंने पहले यह चेक किया अब यहाँ पे चेक किया तो यह भी बरा हुए इस case में फिर हम क्या करेंगे hash value तो इसकी 0 ही है वो तो fix ही रहेगी बट यह जो i की value है 1 से क्या होगी 2 तो 1 से क्या होगी 2 तो 2 का square क्या बना 4 तो 4 mod 6 तो 4 mod 6 क्या आएगा answer 4 आएगा तो यानी आप 4th location में 30 को डाल दोगे तो इस तरीके से हम generally जो है वो perform करते हैं ऐसी double hashing की बात करें तो उसमें हम 2 hash functions का use करते हैं एक data code डालने के लिए और अगर in case collision occur होता है तो फिर दूसरे hash function से हम उस collision को resolve करते हैं तो वैसे मैं यह सारे आपको detail में बताऊंगा क्योंकि एक ही video में advantage, disadvantage, each and every point बताना थोड़ा difficult है so this is all about the collision resolution technique thank you